देख रहे हो ये वाले तीनों ऑप्शन आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस टाइप से वर्क करते हैं। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम के होने वाली है। आज की वीडियो आप आखिर तक देखना, क्योंकि आज की वीडियो में हम ये वाले तीनों जो ऑप्शंस हैं सेल्स वाले, ये तीनों INSERT क्या होता है, DELETE क्या होता है और FORMAT में ये सारे ऑप्शंस जितने भी होते हैं सारे डिस्क्राइब करूंगा वन बाई वन। तो ये वीडियो बहुत ही काम के होने वाली है, वीडियो आखिर तक देखना। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर पहली बार आए, चैनल को SUBSCRIBE कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर देना। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो LIKE करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। रैंडमली कोई डेटा तैयार कर लेते हैं, तो यहाँ पे मैंने लगा दिया इक्वल रैंड बिटवीन का फॉर्मूला लगाया। ये मैंने जितने भी प्रीवियस वीडियो बताए अपने उनमें सारा बताया कि ये वाला फॉर्मूला कैसे काम करता है, तो आप उनको जाके एक बार जरूर चेक कर लें। उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उनको जाके चेक करें, उनको उन पे कैसे काम किया है इस वाले फॉर्मूले पे, तो उसमें सारा कुछ हमने डिस्क्राइब किया है। इसको मैं यहाँ पे स्पेशल पे आके इसकी वैल्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैंने एक वैल्यू कर दी। और यहाँ पे हम यहाँ पे जैसे मान लो मैंने इतना डेटा बना रखा है, इसमें एक हम बॉर्डर अप्लाई कर देंगे। बॉर्डर अप्लाई करने के लिए सिंपली यहाँ पे आके आप बॉर्डर अप्लाई कर दोगे। अब यहाँ पे डेटा मैंने ये बना रखा है, इसके बीच में अगर हमें कोई ब्लैंक कॉलम चाहिए तो हम सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे INSERT करेंगे तो एक कॉलम आ जाएगा। अगर हमें ब्लैंक रो चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे सिंपली इसके ऊपर और यहाँ पे एक रो INSERT होके आ जाएगी, जिसको मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था। प्रीवियस वीडियो में बताया था कि कंट्रोल प्लस करोगे तब भी आपकी रो यहाँ पे INSERT होके आ जाएगी, और अगर आप कंट्रोल माइनस करोगे तो आपकी जो रो INSERT होके आई है उसको माइनस कर सकते हो, DELETE कर सकते हो। मतलब अगर DELETE यहाँ से करना है तो आप यहाँ सिंपली क्लिक करोगे तो भी DELETE आपका हो जाएगा। अगर हम आपको इसके जैसे मान लो यहाँ पे मैंने डेटा लिखा है, यहाँ पे डेटा है कुछ हमारा, और यहाँ पे आओगे ऑप्शन के ऊपर, यहाँ पे INSERT सीट रो, सीट में अगर कोई रो INSERT करनी है सिंपली आप क्लिक करोगे तो आपकी सीट में एक रो INSERT हो जाएगी। फिर हम यहाँ पे आएंगे और INSERT सेल्स, सेल्स में आएंगे। अब देखो यहाँ पे आ रहा है आ, सेल्स जो हमें INSERT करनी है वो कहाँ की करनी है, यहाँ पे हम देखेंगे, आपको दिखाएंगे। जैसे मैंने यहाँ पे डेटा सेलेक्ट कर रखा है, मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखाना चाहूँगा आपको। थोड़ा जूम कर लिया मैंने और यहाँ पे डेटा हमारे पास है। अब हमें इसके बीच में एक रो INSERT करनी है। मैं यहाँ पे एक वो कर लेता हूँ, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आओगे तो INSERT सेल्स वाले ऑप्शन पे आओगे और INSERT इंटायर रो तो क्लिक करोगे आप, इंटायर रो यहाँ पे आ जाएगी। और अगर आपको यहाँ पे कोई सेल्स चाहिए तो सिंपली आप क्लिक करोगे, इंटायर डाउन तो डाउन हो जाएगा ये इस टाइप से। तो आप डाउन कर सकते हो इस टाइप से, मतलब आप जिस हिसाब से चाहो उस हिसाब से आप यहाँ पे सेल्स रो लेफ्ट राइट करके यहाँ पे INSERT कर सकते हो इस टाइप से। इसके बाद यहाँ पे आओगे और यहाँ पे आके INSERT सीट, अगर आपको न्यू सीट चाहिए तो आपकी यहाँ पे न्यू सीट INSERT होके आ जाएगी। ऐसे इसी टाइप से आप DELETE वाले पे वर्क कर सकते हो। अगर आपको DELETE करना है तो सिंपली आपके यहाँ पे क्लिक करोगे, इसको DELETE कर दोगे, इस टाइप से आप DELETE कर सकते हो। अगर आपको पूरी रो DELETE करनी है तो सिंपल इसको क्लिक करोगे और सिलेक्ट करोगे और यहाँ पे DELETE कर दोगे तो आपकी पूरी रो जितना भी सिलेक्ट किया होगा आपने वो सारा DELETE होके आ जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पे ऑप्शन पे नीचे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, DELETE सेल्स, DELETE रो और DELETE सीट, तीनों ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर आपको सीट DELETE करनी है सिंपल आप क्लिक करोगे सीट के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे DELETE सीट, तो यहाँ पे DELETE हमारी सीट हमारी DELETE होके आ जाएगी, सीट हमारी DELETE हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे आओगे आपको ऑप्शन मिलेगा आगे FORMAT वाला, FORMAT वाले क्लिक करोगे तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे रो हाइट सबसे पहला ऑप्शन आता है और बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे ये हमारी मैनुअल जो रो है इसकी हाइट कितनी है, यहाँ पे इतनी हाइट है इसकी। अगर हाइट आपको इसकी हाइट बढ़ानी है, सपोज मैंने यहाँ पे बना रखा है, इसकी हाइट को बढ़ाना है, तब सिंपली यहाँ पे क्लिक करोगे, रो की हाइट यहाँ पे मेंशन कर दोगे। तो सपोज मैंने यहाँ पे डाल दिया ट्वेंटी और एंड अगर आपको इसको ऑटो सेट करना है, जितनी थी उतना करना है, तो आप यहाँ पे आओगे auto fit row height click करोगे तो आपकी जितनी रो हाइट होगी यहाँ पे वो बाय डिफॉल्ट अपने आप फिट हो जाएगी, जो जो जैसा था वैसा हो जाएगा। यहाँ पे आप यहाँ से कर सकते हो। इसके बाद आप आओगे जो आपकी कॉलम विड्थ होती है, कॉलम विड्थ मतलब कॉलम की चौड़ाई आप में आप बढ़ा सकते हो और कम कर सकते हो। तो यहाँ पे आपने सिलेक्ट करना है और सिंपली इस FORMAT वाले ऑप्शन पे आना है, कॉलम विड्थ यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपने मेंशन करना है कि आपने कितनी कॉलम विड्थ रखनी है। तो मैं यहाँ पे चाहूँगा कम करना, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा फोर और एंटर करूंगा। एंटर करते ही आपकी यहाँ पे जो रो की रो की हाइट यहाँ पे कम हो जाएगी। आप यहाँ पे आके यहाँ पे आओगे ऑटो फिट करोगे तो आपका ऑटो फिट कॉलम मतलब जितना भी डेटा होगा आपका उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे फिट हो जाएगा। जितना बड़ा डेटा, सपोज जैसे मान लो मैं यहाँ पे कुछ और भी टाइप कर देता हूँ और यहाँ पे क्लिक करूंगा, सिलेक्ट करूंगा इसको और यहाँ पे आके ऑटो फिट करूंगा तो यहाँ पे ये इसके अकॉर्डिंग ऑटो सेट हो जाएगा। ऑटो सेट करने के मैंने आपको बहुत सारे तरीके बताए पीछे, आप जाके उन वीडियो को देख सकते हो, उनका लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप जाके जरूर चेकआउट करें। यहाँ पे आगे भी ऑप्शन और सारे हैं, यहाँ पे आएंगे FORMAT पे, FORMAT पे आने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा डिफॉल्ट विड्थ होती है। आपको पूरे Excel सीट की कितनी विड्थ करनी है वो डिफॉल्ट में यहाँ पे आपको सेट करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे डिफॉल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक किया सिंपली, और यहाँ पे जो डिफॉल्ट में इसका आपने साइज रखना है वो यहाँ पे हम मेंशन कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया फिफ्थ, यहाँ पे डाल दिया मैंने फाइव और ओके कर दिया। तो यहाँ पे क्या होगा, जो जो हमारी Excel सीट थी इसका डिफॉल्ट में साइज मतलब पूरी सीट का साइज जो होगा वो इतना ही हो जाएगा, मतलब फाइव यहाँ पे पूरी सीट का साइज हो जाएगा। हो गया तो इसका जो विड्थ होगा वो आपकी फिफ्थ यहाँ पे पड़ी हुई है, तो आप इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो। सिंपली आपको इसमें सेट करने के लिए आपको सिलेक्शन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस सिंपल आप क्लिक करोगे और यहाँ पे मेंशन कर दोगे जितना आपको विड्थ चाहिए यहाँ पे, और उसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे विड्थ ऑटो सेट होके आ जाएगी पूरी सीट की। बाय डिफॉल्ट में होता है, इसको सिलेक्शन करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, इन जो ये रो हाइट और रो विड्थ वाले ऑप्शन है जो इनको हमें सिलेक्शन करके ही करना होगा, लेकिन ये वाला डिफॉल्ट में होता है तो इसको हमें सिलेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। आगे आ रहा है हमारा यहाँ पे हाइड एंड हाइड वाला ऑप्शन। सपोज जैसे मान लो मैंने यहाँ पे कुछ डेटा बना रखा है, इसमें एम वाला जो हमारा कॉलम है इसको हमें हाइड करना है, तो हाइड मतलब इसको हमें हाइड ही करना है, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे रो यहाँ पे आ रहा है कॉलम हाइड, कॉलम हाइड मतलब हमारा एम वाला जो कॉलम है वो यहाँ पे हाइड हो रखा है। अब अगर थोड़ा सा आप यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे जो आपका प्लस है वो देखो इस टाइप से यहाँ पे सिंपल आ रहा है और यहाँ पे आपका प्लस थोड़ा सा बीच से कटा हुआ आ रहा है। आप सिंपली इस पर क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे अनहाइड हो सकता है। वैसे अगर आप ऑप्शन से करोगे सिंपल आप इसको सिलेक्ट कर लोगे और यहाँ पे FORMAT में आओगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा अनहाइड वाला, यहाँ पे अनहाइड कॉलम, तो आपका कॉलम यहाँ पे अनहाइड यहाँ पे हो जाएगा।
अनहाइड कॉलम, अनहाइड कॉलम, ये आपका अनहाइड हो गया, लेकिन बस साइज मैंने छोटा कर रखा था इसलिए यहाँ पे साइज छोटा हो गया आ रहा है। आप इसको बड़ा कर लोगे तो ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप कॉलम को हाइड अनहाइड कर सकते हो Excel में, आराम से हो जाता है। इसके बाद में यहाँ पे आएंगे तो नीचे आ रहा है हमारा रिनेम सीट, सीट का रिनेम करना होता है। सपोज जैसे मान लो आप सेल्स ऑर्डर बना रहे हो, परचेज ऑर्डर बना रहे हो, मार्कशीट बना रहे हो, जो बना रहे हो आप इसको रिनेम कर सकते हो। सीट को रिनेम करने का मीन्स ये होता है आप यहाँ पे जाके कोई भी नाम चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा सेल्स ऑर्डर, तो मैं आप यहाँ पे कुछ भी मेंशन कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया, आप इसको देख सकते हो, तो ये मेंशन होके आ गया। इसके बाद यहाँ पे आएंगे, फिर हम आगे देखेंगे तो यहाँ पे कॉपी और मतलब यहाँ पे मूव और कॉपी सीट, मतलब यहाँ पे हम सीट को कॉपी करके मूव कर सकते हैं। सपोज मैंने इस सीट को कॉपी करना तो सिंपल यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे मूव करना, क्रिएट अ कॉपी, ओके कर देंगे। अब यहाँ पे इसकी एक कॉपी और बन के आ जाएगी। यहाँ पे आप देख रहे हो इस टाइप से इसकी कॉपी बन के आ जाएगी। आप इसकी कॉपी बना सकते हो, सेम इसकी कॉपी बन जाएगी। इसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको आता है टैब कलर। टैब कलर मतलब जो सीट आपने जहाँ पे रिनेम किया था उसका कलर आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे कर रखा है तो यहाँ पे आप कलर चेंज कर सकते हो इस टाइप से, ये कलर चेंज हो जाएगा। इसके बाद नीचे आ रहा है प्रोटेक्शन सीट, सीट को प्रोटेक्ट करते हैं। यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप सीट को प्रोटेक्ट कर सकते हो। सीट को प्रोटेक्ट करने के लिए आप यहाँ पे सिंपली जो पासवर्ड होगा उसको टाइप करोगे, ओके करोगे, फिर से सिंपल री, री पासवर्ड डालोगे और एंटर करोगे तो आपकी सीट प्रोटेक्ट होके आ जाएगी। और इसको अनप्रोटेक्ट करना है तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आके अनप्रोटेक्ट कर लोगे, जो पासवर्ड होगा उसको डाल के यहाँ पे अनप्रोटेक्ट कर लोगे। हाँ दोस्तों, एक चीज़ ध्यान रखना आपने, आपको जब भी आप प्रोटेक्शन लगाना हो तो आपको पासवर्ड कहीं पे नोट डाउन कर लेना है। अगर आप पासवर्ड भूल जाओगे तो आप सीट को ओपन नहीं कर सकते। आज की वीडियो में मैंने आपको INSERT और DELETE और FORMAT वाले तीनों ऑप्शन कंप्लीट बता दिए। कोई दिक्कत हो तो कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा आपको। वीडियो कैसी लगी जरूर बताना, अगर वीडियो अच्छी लगी तो LIKE करना, अपने दोस्तों से शेयर कर देना। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर पहली बार आए, चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर देना।